अगर मैं कहूं कि आप इस फोन से, सिर्फ इस एक फोन से करोड़ों रुपए कमा सकते हो, तो क्या आप मेरी बात मानोगे? अगर नहीं मानते तो इस वीडियो का एंड तक जरूर देखना, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे बंदे के बारे में बताऊंगा जो पैदा तो हुआ था गरीब घर में, बट आज उसके पास मिलियन डॉलर घर एंड पांच दस लग्जरी कार है। ऑल्सो उसने बॉलीवुड की सबसे hot actress Jacqueline Fernandez and Nora Fatehi को डेट किया हुआ है एंड उसने सब कुछ किया है सिर्फ एक फोन से, एंड वो भी तिहाड़ जेल के अंदर बैठकर। इसको हम अमीरों का रॉबिन हुड भी बोल सकते हैं, क्योंकि ये लेता तो अमीरों से है बट देता भी अमीर हीरोइंस को ही है। मैं बात कर रहा हूं conman sukesh chandrasekhar की। इस वीडियो में हम लोग तीन चीजें डिस्कस करेंगे कि कौन है सुकेश चंद्रशेखर, सेकंड इसने दो सौ करोड़ रुपए कैसे कमाए सिर्फ एक फोन को यूज करके, एंड थर्ड इसने बॉलीवुड की top actresses Jacqueline Fernandez and Nora Fatehi को कैसे डेट किया।
A super chor, a business tycoon, and two Bollywood stars. This is the story of India's most stunning money heist.
इस कहानी में हर वो मसाला है जो किसी भी हिट फिल्म की गारंटी होती है। इसमें सस्पेंस है, थ्रिल है, धोखा है, फरेब है, लालच है, लालची लोग हैं और पैसा, पैसा तो बेशुमार, बेशुमार, बेशुमार।
सुकेश का जन्म नाइनटीन एटी नाइन में बैंगलोर में हुआ था। वो एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते थे। मतलब जितने भी पैसे उनके पापा कमाते थे वो सारे खर्चों में निकल जाता था। No money for luxury, no money for saving, nothing. And इसीलिए सुकेश के पापा चाहते थे कि सुकेश पढ़ लिख कर एक बड़ा आदमी बन जाए, बट सुकेश का मन तो पढ़ाई में लगता ही नहीं था। वो जिस क्लास में जाते उस क्लास में फेल हो जाते एंड टेंथ के बाद तो उन्होंने पढ़ाई छोड़ दी एंड रियल एस्टेट का काम शुरू कर दिया। रियल एस्टेट में बेसिकली वो लोगों को हेल्प करते थे घर खरीदने में एंड अगर कोई डील हो जाती तो उनको वन परसेंट कमीशन मिल जाता। रियल एस्टेट से सुकेश ने पैसे तो कमाया बट उससे ज्यादा कमाए कनेक्शंस। जब भी कोई बड़ा क्लाइंट, जैसे कि कोई बड़ा बिजनेसमैन या फिर कोई बड़ा पॉलिटिशियन घर खरीदने आता तो सुकेश उससे दोस्ती कर लेते। बड़े बड़े बिजनेसमैन एंड बड़े बड़े पॉलिटिशियन के साथ दोस्ती करने से सुकेश को पता चला कि वो कैसी बातें करते हैं, किस तरह से बात करते हैं एंड इसका आगे सुकेश ने बहुत फायदा उठाया। इसके बाद सुकेश ने बहुत सारे छोटे मोटे फ्रॉड किए। किसी से झूठ बोलकर एक दो लाख रुपए ले लिए, किसी से बीस पच्चीस लाख रुपए ले लिए। इनफैक्ट उन्होंने तो अपने फैमिली फ्रेंड को भी नहीं छोड़ा, उस बंदे से उन्होंने एक करोड़ रुपए निकलवा लिए। बट गेम तो जब बदला जब वो सेवनटीन इयर्स के हुए। सेवनटीन की एज में सुकेश ने सौ लोगों से पचहत्तर करोड़ रुपीस लूट लिए। बेसिकली उन्होंने ये दिखाया कि वो बहुत सीनियर गवर्नमेंट ऑफिसर है एंड वो आपकी जॉब बैंगलोर डेवलपमेंट अथॉरिटी में लगवा सकते हैं, बस थोड़े से पैसे लगेंगे। आप में से काफी लोगों को पता होगा कि पैसे देकर यू पी, बिहार, हरियाणा जैसे स्टेट्स में गवर्नमेंट जॉब लग जाती है, तो काफी लोग सुकेश को पैसे देने के लिए रेडी भी हो गए। अब क्योंकि सुकेश लोगों को मैनिपुलेट करने में काफी अच्छे थे, उनको बहुत अच्छे से बात करनी आती थी, ऊपर से वो स्पूफिंग ऐप का यूज करते थे तो किसी को भी शक नहीं हुआ। स्पूफिंग ऐप बेसिकली वो ऐप्स होते हैं जिसमें आप डिसाइड कर सकते हो कि दूसरे के फोन पर क्या नंबर डिस्प्ले होगा। अब आपको लग रहा होगा कि भाई ऐसे कैसे ऐसे कैसे किसी की बातों में आकर आप उसको पैसे दे दोगे, तो मैं आगे बताऊंगा कि कैसे सुकेश ने बड़े बड़े बिजनेसमैन एंड बॉलीवुड एक्ट्रेसेस को भी इसी टेक्निक से फंसाया था। एंड उनकी एक छोटी सी रिकॉर्डिंग में सुनाऊंगा कि वो कैसे लोगों से बात करते हैं, कैसे उनको मैनिपुलेट करते हैं। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। सिर्फ सत्रह की उम्र में पचहत्तर करोड़ कमाने के बाद सुकेश अपनी बेस्ट जिंदगी जी रहे थे। उन्होंने चेन्नई में एक बढ़िया सा सी फेसिंग बंगलो लिया, उसमें होम थिएटर डलवाए, स्विमिंग पूल डलवाया, बहुत कुछ डलवाया, पांच दस sports car and luxury car ली, रोज पार्टी करते थे। वो अपनी जिंदगी एकदम बेफिक्र जी रहे थे।
E D sleuths were stunned to see the grandiose interiors of the bungalow worth ten crore rupees, which includes a mini bar, a movie theatre, home gym, a pool, a rooftop recreational area.
But भाई तुम सौ लोगों को उल्लू बनाकर ऐश करोगे, ऐसा हो सकता है? जब लोगों को पता चला कि भाई पैसे तो दे दिए बट नौकरी का कोई नामो निशान भी नहीं है, तो लोगों ने एफ I R करवानी शुरू कर दी। एंड बस कुछ ही महीनों में सुकेश को अरेस्ट कर लिया गया। अब क्योंकि सुकेश माइनर थे एंड वो सिर्फ सत्रह साल के थे तो उनको बहुत ही जल्द छोड़ भी दिया गया। बट जेल से छूटने के बाद सुकेश का ये काम बंद नहीं हुआ बट डबल हो गया। उन्होंने अपना ये रैकेट और ज्यादा एक्सपैंड कर दिया। कभी वो कोई सीनियर गवर्नमेंट ऑफिसर बनते थे, कभी किसी पॉलिटिशियन के रिलेटिव, ऐसे करके उन्होंने ढेर सारे पैसे कमाए। बट हद तो दो हज़ार सत्रह में हो गई जो वो तमिलनाडु के एम एल ए टी टी दिनाकर से घूस लेकर इलेक्शन कमीशन को घूस दे रहे थे। इसी केस के बाद दो हज़ार सत्रह में उन्हें तिहाड़ जेल भेजा गया, जहां पर हाई प्रोफाइल क्रिमिनल्स रहते हैं। जेल में डिनर करने के बाद एक दिन सुकेश अपने रूम पर आकर सोचते हैं, मेरे पास इतने सारे पैसे, इतने सारे कनेक्शन है, बट जेल में इन सब चीजों का क्या फायदा जब मेरे पास फ्रीडम ही नहीं है इन पैसों को खर्च करने की। तभी उनके दिमाग की बत्ती जलती है कि पैसों से भी तो फ्रीडम खरीदी जा सकती है। एंड उनके पास्ट एक्सपीरियंस ने यही बताया कि हर एक बंदे की कोई कीमत होती है, अगर वो उतने पैसे आप उस बंदे को दे देते हो तो वो बंदा भागकर आपका काम कर देता है। तो सुकेश अपने फ्रॉड के कमाए हुए पैसे एंड बाहर के कनेक्शन से एक एक करके जेल के स्टाफ को खरीदना शुरू करता है। पहले कुछ पैसे जेल के सफाई कर्मचारी को दिए जाते हैं, फिर सिक्योरिटी स्टाफ को, फिर एडमिनिस्ट्रेशन को, एंड ऐसे देखते ही देखते कुछ ही महीनों में सुकेश साढ़े बारह करोड़ रुपए अस्सी स्टाफ मेंबर को दे देते हैं। जेल स्टाफ को जहां गवर्नमेंट की तरफ से सिर्फ बीस पच्चीस हजार रुपए मिल रहे थे, वहीं सुकेश अपने कनेक्शन यूज करके उनके बैंक अकाउंट में सीधा दस बीस लाख रुपए डलवा देते हैं। एंड इसी वजह से जेल के अस्सी स्टाफ मेंबर सुकेश की साइड हो जाते हैं। जहां लोग जेल में भूखे मर रहे होते हैं, वहीं अब सुकेश जेल में ही किंग साइज लाइफ जी रहे थे। जिस रूम में चालीस लोगों को एक साथ रखा जाता है, वहां पे सुकेश अकेले रह रहे थे। उनको फुल वी I P treatment मिल रहा था, मानो उन्होंने अपने जेल रूम को फार्म हाउस ही बना लिया हो। उनका रूम अलग था, उनका वॉशरूम अलग था, उनका सारा का सारा खाना ताज होटल से आता था। इनफैक्ट उनके रूम में तो बेडशीट भी लगाई गई थी ताकि वो कैमरे से बचकर अपने सारे फ्रॉड को कंटिन्यू कर पाए। एंड Recently तो उनके जेल रूम से वन पॉइंट फाइव लाख रुपीस की गुची स्लीपर्स एंड अस्सी थाउजेंड की जीन्स भी मिली है। इनफैक्ट काफी सारी हीरोइंस उनको जेल रूम में मिलने आती थी विदाउट एनी सिक्योरिटी चेक। बाकी लोग तो उनको तिहाड़ जेल का डैन बिल्जेरियन बोलने लग गए थे।
खबर है कि चारों एक्ट्रेस तिहाड़ जेल में सुकेश से मिलने गई थीं। इसमें निकिता तंबोली उर्फ निकी तंबोली, चाहत खन्ना, सोफिया सिंह और अरुषा पाटिल शामिल हैं।
बट इन सब चीजों से सुकेश का पेट नहीं भरा, उनको कुछ और भी बड़ा करना था। एंड ट्वेंटी ट्वेंटी वन में उनको एक बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी दिखती है। जेल में एक और बंदा था शिविंदर सिंह, फोर्टिस हेल्थ केयर का प्रमोटर। इन शॉर्ट बोलूं तो काफी अमीर बंदा, बट कोविड में करप्शन की वजह से उनको भी तिहाड़ जेल में डाल दिया गया था। शिविंदर के घर में सब लोग काफी परेशान थे, स्पेशली उनकी वाइफ जो कि काफी डेस्परेट थी अपने पति को जेल से बाहर निकालने के लिए। अब क्योंकि सुकेश की बहुत बड़ी गैंग थी जेल के अंदर, तो उनके पास ये खबर उड़ती उड़ती आती है एंड सुकेश को दिखती है एक बहुत बड़ी मोटा पैसा कमाने की अपॉर्चुनिटी। सुकेश अपने कनेक्शंस को बोलते कि भाई मेरे को एक बढ़िया सा आईफोन ट्वेल्व प्रो दिलवा दो एंड मेरे को और कुछ भी नहीं चाहिए। Number spoofing and voice modulation के थ्रू सुकेश शिविंदर सिंह की पत्नी अदिति को कांटेक्ट करते हैं। सुकेश अदिति को बोलते हैं कि मैं home मिनिस्ट्री में काम करता हूं एंड अमित शाह मेरे काफी अच्छे दोस्त हैं एंड हम आपके पति को जेल से बाहर निकलवा सकते हैं, आपको बस हमारे कुछ चाय पानी का जुगाड़ करना होगा। अभी ना इलेक्शन आ रहे तो कुछ रोकड़ा भिजवा दो। अब अदिति इतनी ज्यादा डेस्परेट एंड हेल्पलेस थी कि जितना भी अमाउंट सुकेश ने मांगा उन्होंने ट्रांसफर कर दिया। एंड मैं पहले ही बता दूं कि सुकेश इस काम में काफी एक्सपर्ट था, वो पहले भी बहुत सारे बिजनेसमैन को झूठ बोलकर पैसे निकलवा चुका था। सुकेश अदिति को कभी किसी नंबर से कॉल करता, कभी किसी नंबर से एंड वॉइस मॉड्यूलेशन का यूज करता था। तो अदिति को लगता था कि पूरी की पूरी home मिनिस्ट्री उनके साथ है।
In another tape, Sukesh impersonated Home Secretary of India Ajay Bhalla.
Yes, good afternoon. Ajay Kumar Bhalla this side, Home Secretary of India. Is this a good time I can talk to you?
Good afternoon, sir. Uh, yes, sir, of course. It's a, uh, it's a privilege to talk to you, sir. Sir, may I make, may I make a small request? I'm sorry, I, I've been requesting for a meeting, and I would really like to come and meet if that is at all possible at any point of time. I, I would be most, most grateful for that.
Missus Aditi, I would like to mention to you that I'm sure you have been told even in before that there is certain right time for things to be done.
Aditi को उल्लू बनाते बनाते सुकेश ने एक साल में दो सौ करोड़ रुपए निकलवा लिए थे। इतना सारा पैसा, वो भी सिर्फ एक फोन एंड कुछ एप्स का यूज करके। इतना शातिर था ये सुकेश। अब इतने सारे पैसों का करे क्या, तो सुकेश ने सोचा you live only once, Bollywood की सबसे हॉट एक्ट्रेस पटाता हूं, ये होगा ना चैलेंज। एंड आज तक ना सुकेश ने सबको पैसों से ही खरीदा था। उसका ये मानना था कि हर बंदे की कोई कीमत होती है, अगर आप उसको इतने पैसे दे दोगे तो फटाफट आपका काम कर देगा। सुकेश अपने कनेक्शन के थ्रू jacqueline के makeup artist and best friend Shyam को कांटेक्ट करते हैं। सुकेश शाम से बोलते हैं, हे शाम, jacqueline से बात करवाओ। फिर सुकेश jacqueline से बोलते हैं कि babe, loved your performance in circus, मैं आपको कुछ गिफ्ट्स भेज रहा हूँ, प्लीज एक्सेप्ट कर लेना। गिफ्ट में होते हैं डायमंड रिंग्स, घोड़े, बिल्ली, पता नहीं क्या क्या।
That Sukesh gave a loan of one hundred fifty thousand dollars to Jacqueline Fernandez's sister in the United States of America. She also said Sukesh had transferred fifteen lakhs into her brother Warren Fernandez's account in Australia, and that another fifteen lakh rupees were delivered to Jacqueline Fernandez herself in person.
She also said that Sukesh Chandrasekhar had bought a horse for her.
ये सारे गिफ्ट देखकर jacqueline हो जाती है इंप्रेस कि भाई ये कौन बिजनेसमैन है जो मेरे ऊपर इतने पैसे लौटा रहा है। दोनों फिर कॉल पर बातें करना शुरू करते हैं। भाई मतलब चाटे चलती है चाटे पूरी जेल के अंदर से। सुकेश अपने आप को सन टीवी का ओनर एंड जयललिता का रिलेटिव बताता है। jacqueline भी इतने एक्सपेंसिव गिफ्ट्स देखकर इस चीज को बिलीव कर लेती है। सुकेश का भी काफी क्लियर था कि I will give her Gucci and she will give me Poochie.
ए हे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना।
जब भी सुकेश बेल पर बाहर आता तो jacqueline से मिलने जरूर जाता। सेम ही चीज सुकेश नोरा फतेही के साथ भी कर रहा था, because why not. दो सौ करोड़ है भाई, दो तीन हीरोइंस पर खर्च भी कर देंगे तब भी खत्म नहीं होंगे। तो जहां एक तरफ jacqueline पैसे उड़ा रही थी, वहीं दूसरी तरफ शिवेंद्र की वाइफ अदिति की नींद उड़ रही थी। दो सौ करोड़ भी दे दिए एंड शिवेंद्र के बाहर आने का कोई नामो निशान तक नहीं है। बहुत महीने वेट करने के बाद अदिति फाइनली एफ I R कर देती है कि उनके साथ दो सौ करोड़ का फ्रॉड हुआ है एंड जिस भी बंदे ने फ्रॉड किया उसको फटाफट जेल में डाला जाए। बट जब पुलिस इन्वेस्टिगेट करती है तो पता चलता कि वो बंदा तो ऑलरेडी जेल में ही है। इसके बाद सुकेश के तीस एफ I R में एक और केस बढ़ जाता है एंड अभी फिलहाल सुकेश पर इकतीस एफ I R लिखी हुई है। इस सब से हमें क्या सीखने को मिलता है कि फ्रॉड की जिंदगी ऐश भरी तो होती है बट ज्यादा लंबी नहीं होती। सुकेश अभी सिर्फ बत्तीस इयर्स के है ना, बहुत ज्यादा लंबा टाइम जेल में बिताने वाले हैं एंड जब तक वो जेल से निकलेंगे तब तक बुढ़ापा आ चुका होगा। आपने स्टोरी से क्या सीखा जरूर कमेंट करना। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड अगर कुछ भी पूछना तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो at Hrithik Mehlawat. Okay guys, so that's it from my side. Okay, thank you, bye.